नेवी AA SSR के लिए परिक्षाइब पर आउनलाइन टेस्ट स्रीज अब लेबल हैं तो जाके पर्चेस कर लो जल्दी से नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगी पर्चेस करते वक्त आपको कोड को आपसन आएगा तो यह कोड आपको दिख रहा होगा इंडिय जाएगा अपर यहां पर आपको नेउस पर्चेस मिल जाएगी पूरी प्लेस्ट आपको मिल जाएगी या पिए नीचे description पर देकना आपको science की जो पूरी 50 वीडियो का course है वो science का जो कि मैं आपको एकदम फ़री प्रेमे प्रवाइड करें सेकेंड चैनल पे सिर्फ और सिर्फ आपको चैनल सिस्क्रायब करना है नीचे description पर देखो लिंक आपको सबसे उपर मिल जाएकी क्लिक करके सेकेंड चैनल पर चले जाएए और साइंस का पूरा पचास वीडियो का करेस कोर्स देख लीजिए चलो मैं स्टार्ट करते हैं कुईशन्स बहुत इंपोर्टन कुईशन्स होंगे सारे हलके कुईशन्स भी होंगे बीच में क्योंकि नएवी क्योंकि MR के लिए और हाई लेवल क्वेशन्स डबल एससर के लिए भी होंगे ठीक है हर एक क्वेशन्स बाद दो सेगंड का मैं टाइम दूँगा ताकि आप कमेंड बॉक्स में जवाब लिख सको या फिर आप लाश्ट में बता देना कि आपके कितने में से कितने सही दोनुँद में बहुत ज़्याद है पहले उत्रे दिर wen पर पहुँचने वाले जो प्रतम व्यक्ति कौन थे चार आपके सामने आपको जवाब देना है तो correct जवाब इसका हो जाएगा Robert P.R.E. उत्रे दुरों पर पहुंचने माले जो पर्थम वेक्ति थे पहले वेक्ति थे वो थे Robert P.R.E. तो इनका नाम आपको याद रखना है Next question लेते हैं Question number 2 Mount Everest पर चड़ने वाली पर्थम महिला सबसे पहले तो यह question पूछा जा सकता है Mount Everest पर चड़ने वाली पर्थम महिला कों थी तो आपको याद रखना नाम जुंको ताबही अब यह पूछा गया इस question में कि जुंको ताबही किस देश की है Direct question आ जाता है कि जुंको ताबही किस देश की इतना question आ सकता है तो आपको पता होने चीज जुंको ताबही को होने Mount Everest पर चड़ने वाली पर्थम महिला है या फिर ऐसे question आ जाता है Mount Everest पर चड़ने वाली पर्थम महिला किस देश की है इतना भी question आ जाता है तो आपको पूरा complete question याद रखना है जुंको ताबही किस देश की है क्या आपको बताना है तो correct जवाब इसका हो जाएगा Japan Mount Everest पर चड़ने वाली जो पर्थम महिला थी जुंको ताबही थी और वो जैपैन की थी question number 3 question number 3 है संयूक्त राष्ट महासभा की पर्थम महिला सभापती कौन बनी थी हाँ तो correct जवाब इसका हो जाएगा option number C संयूक्त राष्ट महासभा की पर्थम महिला सभापती जो बनी थी वो बनी थी विजय लक्ष्मी पंडित next question लेते है question number 4 बारत का जो पर्थम लोग सभा अद्यच था वो कौन था देखो पीडियप के लिए परिशान मत होना कि आप मुझे पीडियप दो बस आप regular आते रहिएगा जो मैं चीज़ें बता रहूँ वो करते रहिएगा आपको एक एक question रट जाएगा भारत का जो पर्थम लोग सभा अद्यच है था वो कौन था तो भारत के पर्थम लोग सभा अद्यच थे कौन थे आपको बताना है जी आप अपसर नमबर एस का correct जाब है जीवी माउलंकर जीवी माउलंकर ये भारत के पर्थम लोग सभा अद्यच थे जच कुशन लेते हैं question number 5 question number 5 भी काफी बढ़े है question भारत की जो पहली पहली या प्रथम महिला नादीच थी वो कौन थी हाँ तो इसका correct जाब हो जाएगा भारत की जो प्रथम महिला नादीच थी वो थी फातिमा भी भी question number 6 भारत की प्रथम महिला IAS अदिकारी I.S. का full form comment box में जरूर लिखिएगा कितने लोगों को पता है अभी पता चल जाएगा तो I.S. अधिकारी कौन थी भारत की पर्थम महिला तो correct जवाब हो जाएगा अन्ना जॉर्ज आपसा नंबर सीज का correct जवाब है बारत के पर्थम ग्रह मंतरी चलिए सबसे पहले comment box में लिखिए बारत के पर्थम ग्रह मंतरी कौन है और अगर आपने पढ़ लिया है कि वल्लब भाई पटेल है तो बताएगे कि इन्हें कौन सा पुरुसकार प्रदान किया गया था या फिर दूसरा question इन्हें भारत रतन प्रदान किया गया था तो कब किया गया था ये बताएगे चलिए तो इसका correct जवाब हो जाएगा 1991 1991 बारत के पर्थम ग्रह मंतरी पर्थम होम मिनिश्टर वल्लब भाई पटेल को 1991 में भारत रतन प्रदान किया गया ठीक है next question लेते है question number eight है और विश्टर की पर्थम महिला राष्ट पती को थी ये भी सही question है और ये question नई भी MR के लिए काफी important है एक बार पूछा जा चुका था कि विश्टर की पर्थम महिला राष्ट पती को थी ये आपको बताना है तो correct जवाब इसका हो जाएगा अर्जेंटीना की इसा बेल पैरो ये अर्जेंटीना की पर्थम महिला राष्ट पती थी या फिर कह सकते हैं कि विश्टर की पर्थम महिला राष्ट पती थी next question लेते है question number nine question number nine है विश्टर का सबसे बड़ा महा सागर कौन सा है नवी मारे के लिए इंपोर्टेंट है हाँ परसांत महा सागर पेसिपिक ओसियन ये आपका विश्टर का सबसे बड़ा महा सागर है next question लेते है question number 10 छेतर फल की दिरश्ट से आपको एरिया की दिरश्टर से विश्टर का सबसे बड़ा देश बताना है लगबग सबी को पता होगा रूस रूस जो है वो छेत फल की दिरश्ट से विश्टर का संसार का सबसे बड़ा देश है next question लेते है question number 11 विश्टर का सबसे बड़ा दिवप कौन सा है दिवप दिवप कौन सा है विश्टर का सबसे बड़ा correct जवाब Greenland option number A इसका सही जवाब है Greenland विश्टर का सबसे बड़ा दिवप है next question लेते है question number 12 विश्टर का सबसे बड़ा दिवप पूछ लिया महा दिवप कौन सा है विश्टर का सबसे बड़ा महा दिवप correct जवाब हो जाएगा Asia जो एसिया महाद्यूप है वो विस्व का सबसे बड़ा महाद्यूप है और विस्व का सबसे बड़ा द्यूप कौन सा है ग्रीन लेंड महाद्यूप कौन सा है एसिया याद रखना है आपको नेस्ट कुशन लेते हैं कुशन नमर 13 भारत का सरवाधिक वर्सावाला इस्थान ह कौन से है बारत का हाँ चार नाम यहां पर लिखें और यहां पर मासिन नाम यह जो नाम है आपको याद रखना मासी नाम भारत का सरवाधिक वर्सावाला इस्थान है चलो लेते हैं किस से सम्बंदित है तब ही आप इसका जवाब दे पाओगे तो लगबग सभी को पता होगा और इनके जो प्रथम विजेता थे वो कौन थे वो थी देविका रानी रूरिक ऑफ्शन नमबर एसका करेक्ट जवाब है निश्क कुशन लेते हैं कुशन नमबर फिप्टीन भारत का जो सर्वोच सम्मान है यह तो लगबग सभी को पता होगा इंडिया का सर्वोच सम्मान कौन सा है तो करेक्ट जवाब इसका हो जाएगा भारत नमबर भारत रतन जो है वो भारत का सर्वोच सम्मान है निश्क कुशन लेते हैं कुश्चन नमबर 16 है सेना में वीरता के लिए सेना में वीरता के लिए सर्वोच सम्मान कौन सा दिया जाता है भारत की बात हो रही है और सेना में वीरता के लिए जो सर्वोच सम्मान है वो परमवीर चक्र है आपसा नंबर सीज का करेक्ट जाब हो जाएगा नेस्ट कुश्चन लेते हैं कुश्चन नंबर 17 भारत में ध्यान से सुनिएगा कुश्चन भारत में कला साहित विग्यांत अथा लोक सेवा के छेत में विशिष्ट कार के लिए राष्टी समान का सरवोच पुश्चन का कौन साह है तो करेक्ट जाब इसका हो जाएगा भारत रत्र पुश्चन अबर चक्र को भी राष्ट पती देते हैं सौर्य चक्र को भी राष्ट पती ही देते हैं तो आफसा नंबर डी ये सभी इसका correct जवाब हो जाएगा समझ गया होंगे next question लेते है question number 19 question number 19 है Australia की संसत का नाम सभी देशों की संसत का नाम आपको पता होने चाहिए अब बोलो comment box में एक नई वीडियो अलग से बना दूँगा सभी देशों की संसत का नाम और इसे एक question आ जाता है Australia की संसत का क्या नाम है मजलिस Parliament Congress of a Diet तो इसका correct जवाब हो जाएगा Parliament Australia की जो संसत है उसका नाम है Parliament next question लेते है question number 20 है जापान की संसत का क्या नाम है तो जापान की जो संसत का नाम है वो है diet ये भी आपको याद रखना diet जो है वो जापान की संसत का नाम है इसी तरीके से question होता है कि भारत की संसत का क्या नाम है ये question आता नहीं एक्जाम में क्योंकि दगबग सबी को पता है भारत की जो संसत का नाम है वो संसत ही है next question लेते है question number 21 है फ्रांस की मुद्रा का क्या नाम है फ्रांस की currency करनसी और कैपिटल से दो कोईशन आपके अग्जामें बनते हैं तो मैं सारे इस पूरी स्रीज में कम्प्रेट करवा दूँगा फ्रांस की मुद्रा का नाम क्या है हां तो correct जब इसका हो जाएगा euro euro जो है वो फ्रांस की currency नेश कुछन लेते हैं question number 22 है Jakarta किस देश की राजधानी है Jakarta राजधानी है किसी देश की उस देश का आपको नाम बताना है तो correct जब इसका हो जाएगा इंडोनेसिया इंडोनेसिया की जो राजधानी है वो कौन सी है Jakarta नेश कुछन लेते हैं question number 23 अर्जेंटीना की राष्टी बासा क्या है भासाओं से भी question आता है languages आपके official syllabus पर topic भी है language इससे question बनता है अर्जेंटीना की राष्टी बासा क्या है हाँ correct जब हो जाएगा Spanish Spanish जो है वो अर्जेंटीना की राष्टी बासा है next question लेते question number 24 है फ्रांस सरकार का किस सरकार की बात हो रही फ्रांस सरकार का जो अधिकारिक दस्तावेज होता वो क्या कहलाता है blue orange yellow red book तो इसका जो correct जवाब है guys orange book option number B फ्रांस सरकार का अधिकारिक दस्तावेज वो orange book कहलाता है blue book क्या होता है yellow book क्या होता है red book क्या होता है बहुत सारी बुकों ऐसी तरीके से color wise बुक होती है और ये किसी ना किसी देश के अधिकारिक दस्ता वेज होते है तो कौन सा किस देश का होता है एक अलग सी वीडियो बना कि मैं आपको complete समझा दूँगा क्योंकि एक question बन जाता है तो फ्रांस सरकार का अधिकारिक दस्ता वेज क्या कहलाता है और इंज बॉक नेस्ट कुछन लेते question number 25 है इस्पेन का राष्टी चिन क्या इस्पेन का राष्टी चिन नेशनल आपको चिन बताना है राष्टी चिन नेशनल साइन इस्पेन का तो correct जवाब है option number 1 इसा question नहीं लगेगा जो आपके syllabus से बाहर हो मैं आपको वही पढ़ाऊंगो जो नएवी डबले SSR और MR में पूछा जाता है हर एक question आपके जो official syllabus है उसको ध्यान में रखते हुए साथी हम देखते रहते हैं जब paper होते हैं काफी सारे बच्चों से question लेते रहते हैं तो पूछा पता चल जाता है किस टाइप से question आते हैं समविधान आपके official syllabus पे नहीं है लेकिन समविधान से question आ जाते हैं तो इस बार हम समविधान भी cover up करने वाले हैं तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके मुझे जरू बताएगा इसके second part third part अगर आप इस वीडियो के uploading time के कुछ दिन बात देख रहे हैं तो उपर आई बटन पे आपको सारे parts मिल जाएगी या फिनीचे description पे चेक करना और science के best question की series है अगर आप वो series attend करते हो तो आप गारंटी लेता हूँ 20 प्लस तो आप करके आओगे exam में बहुत important question है तो science की link आपको description पे सबसे उपर मिल जाएगी तो click करके जाएगा और से वीडियो को भी देखिएगा बाकि मिलते हैं नेक्स वीडियो में take care, bye guys